खबर बिहार के फार्विस गज की है जहां दो बेटों ने अपनी मा की हत्या के लिए एक लाख रुपया के सुपारी दे दिया था जब हत्या के बाद सुपारी किलर को पूरा पेमेंट नहीं मिला तब दोनों के बीच नोक जोक हो गई और इसकी भनक पुलिस को लगी फिर पूलिस ने इन रास को पड़ा उठाया देखिये ये रिपोर्ट फार्बिस कंज के एक हैरका पंचायत के वाडर संख्या दो में पिछले 29 जून की रात ने कलपना देवी की गला गेत करकी गई हत्या में जेल भेजे गए उसके पती जीतेंद्रमंडल निर्दोश है और हत्या की साजिश म्रतिका के दो सौतेले बेटों ने ही रची सौतेली मा की हत्या के लिए पुत्रों ने एक लाख की सुपारी भी दी थी और हत्या कांड कारिट किये जाने की एवज में बकाइदा पचास हजार रुपे का भुक्तान भी कर दिया शेश रकम की अदाइगी को लेकर जब सुपारी किलर और साजिश करता के बीच नोग जोग शुरू हुई तो घटना के अनुसंधार में लगी पुलिस ने सुड़ागवाते हुए साजिश करता दो सुपारी किलर को भी गिरफतार कर लिया और कलपना दिवी हत्या कांड के रहस्य से परदा उठा दिया फार्पिस कंज के डियेस्पी रामपुकार सिंग के नेतरत्व में पुलिस ने कलपना दिवी हत्या कांड को सुलजाने के लिए वैग्यानिक और तक्निकी अनुसंधान का सहरा लेते हुए पुलिस ने म्रतिका के दोनों सौतेले पुतर क्रमशा प्रकाश कुमार और शाषभूशन कुमार के दो सुपारीकिलर आमारा वार्ड संक्या 10 के कनया कुमार मंडल के ता सत्य नारण, मंडल और भाकोहलिया वार्ड संक्या दो के अखिलेश मंडल को सबूत के साथ गिरफतार किया गए दरसल घतना को अंजाम देने वाले कनहिया कुमार मंडल अमारा में निर्मान अधीन एक पेट्रोल पंप में काम करता था और वहीं पर अखिलेश मंडल भी पेंटर का काम करता था जहां सौतेले भाई प्रकाश और शशिभुशन कुमार कनहिया के संपर्ख में आये और दोनों भाईयों ने कनहिया और अखिलेश के साथ मिलकर हत्या की साजश रची हत्या कंड को अंजाम देने के लिए एक लाख में डील हुई जिसमें दोनों भाईयों ने बकाईदव पचास हजार रुपे का पेमेंट भी कर दिया लेकिन 19 जून की रात करतना देवी के गलारेत कर हत्या कंड की घटना कारेत होने के बाद शेश पचास हजार की रकम की अ मामला दर्ज होने के बाद पुलिस ने रूपी बनाए गए मिरतिका की पती जीतेंद्र मंडल को गिरफतार कर जेल बेज दिया था लेकिन पुलिस मामले के अनुसंधान में वैज्ञानिक और तक्निकी अनुसंधान का लगातार सहारा ले रही थी और अनुसंधान के इसी पिशाल में साजिश करता और आरोपी वस गए नावालिक के साथ साथ वर साथ वर साथ वर सब्सक्राइब क्या मामला दो दिन पहले नर्पत घंस ठाना के खैर्मा गाउं में आठ वरस के बच्ची के साथ पास के ही उसी गाउं के जो उनके संबंधी लगते हैं प्रोस के द दौरा बच्ची को भाला पुछला कर देती इसके साथ विसकरम किया गया था और विसकरम के करम में उसके अस्तिति काफी नाजुक हो गई थी उसके परिजन के दौरा तच्छन वे भर्ती करा गया था तो प्रतेंदिश्चा उम्मों को यह समझ में नहीं आ रहा था कि बच कि दौरा हमको दौराचार किया गया था और उसमें जो दौराचारी है वो जिस समय से घटना हुई थी उस समय से होस्पीटर में उसके साथ-साथ ही रह रहते हैं लेकिन जैसे ही बच्ची को होसाया वो वहां से प्लब भाग देता हम लोगों ने इसमें परित कारवाई किय हमारे पुली सदिचकार था कि इसको रात रात तक इसको अंजाम पहुंचाया जाए हम लोग ने रात में ही जैसे ही सुचना मेरी हम लोग फ़या रंकित करते हुए अभितर कारिवाई करते हुए प्राथ्विकी अभिदिली को हम लोग इरफदार कर लिए हैं हम लोग 24 घं के अंदर इसको के अंकमल जो कारवाई है वो सकाह मुझे विचार नहीं तो नियाले से विए नोद करें और हम लोग इस एक सब्ता के अंदर इस तारेक प्रक्वन को फुट है कि आत्री में भार्विश कंस्थाना अंत्रगत अमारा गाउं में एक मिर्शन सथ्यावी थी सोय वस्था में महिला को गर्दन काट जेते मार देया है यह कांड तार सफल उखेलन हुआ है और बहतरीन हुआ है प्रथम दिश्चा जो मिर्तिका के परिवजनों के बारा आरू प्रफ लगाया गया था कि उसकासि मार दिया है लेकिन जै इसका प्रवारा हथ यह नहीं किया गया था बलकि उसके सोधेले कुद्र के द्वारा विग्णी च्य माह से उसके हथिया के यूजना बनाई जा रही थी और एक लाक रुप्या देखके फ्राड़ाव की आदमी ल मैसे महत्राकुन साक्ष को Tack आया था और जो अध्या में ि भीता लिए पाइसाथ देने और शट्ले में भुनिका थी इसको भी घृबदार कर लिया गया तो और जो मिटिका के जो ते पती का सौतेला बेटा जो है यानि इस दोनों भूर गिरबदार कर लिया इसका बैज्ञानी करुम संधान भी किया गया था, वहां पर महत्पुन साक्ष को एकत्रित किया गया था, सभी को मिलाया गया, कि किस परकार घटना होई, बिगत दिसंबर से ये लोग उसकी हत्या करने के ताक में से उसके लिए एक लाग रुपीया पिस पस्तोदा हुआ था पचास जार रुपिया दिया गया था, बीच में नहीं देने पर इसका मतवेद हुआ था, बाता बाती हुआ और खटना के दिन ये लोग आकर के बेटा सभी को इसके कोन पर बात किया, इसका सभूत है परमान है और हत्या कर दिया गया था, इन में सभी की किरभडारी हो और इसका पिता जो अब तक के कार्ण में संदहान में दोस्त पाया गया है, हम लोग उसको जेल से मुक्त करने हैं, तुभी जाले को अंडोप करेंगे, और मुक्ती के दिसामे में कारवाएगे, अप्या क्यूंट है जार था, हत्या नौवंबर में इसका पिता, जो है, सश पत्नी हैं, उसके नाम से कर दे गया था, बसीयत क्या दिया गया था, और हाल में मकईग खजब उपजा था, तो दो ट्रेक्टर मकईग जो उपजा हुआ हुआ था, बेच दिया था, जिते अंदर मंदा, और पैसा घर में ने दिया था, तो इन सब यही बीवाद था, मूर सुरूप में था, जमीन अपने उसे पत्नी के नाम से कर देने के कारण ही, इसका बेचा भाड़ा करके अबराद करियों को लाकर क्या हथ कर दो